So hello guys, welcome back to Desi Spark. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Punch के बारे में, क्योंकि कल Tata Motors ने Tata Punch से रिलेटेड एक टीजर लॉन्च किया है, बट उस टीजर में ये कंफर्म नहीं किया है कि Tata Punch में क्या कुछ नया आने वाले हैं। सो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Tata Punch में सीएनजी आने वाली है या फिर Tata Punch में कोई नया इंजन आने वाला है, जैसे टर्बो इंजन या फिर डीजल इंजन। सो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। सो सब कुछ जानने के लिए आप इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें एंड आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो 22 तारीख मतलब कल Tata Motors अपने पंच का एक नया एडिशन लॉन्च करने वाली है एंड लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Tata Punch में सीएनजी आने वाली है, बट Tata Punch में सीएनजी नहीं आने वाली है। But Tata Motors Tata Punch का कैमो एडिशन लॉन्च करने वाली है। कैमो एडिशन मतलब कि Tata Punch में हमें एक ग्रीन कलर भी देखने को मिल जाएगा, जैसा हमने Tata Harrier, Tata Nexon and Tata की सफारी वगैरह में देखा था। एंड शायद हमें Tata Punch में टर्बो इंजन भी देखने को मिल जाएगा। एंड टर्बो इंजन मिलने के बाद Tata Punch काफ़ी पावरफुल कार बनने वाली है, क्योंकि अभी Tata Punch में केवल 1.2 लीटर का Revotron 3 cylinder natural aspirated engine आता है, जो कि 85 बीएचपी के अराउंड पावर निकालती है। बट जब हम इस कार को शुरुआत में उठाते हैं, पुल करते हैं, तो ये इंजन का पावर हमें थोड़ा बहुत लैग करते हुए दिखता है। बट वहीं Tata Punch में टर्बो इंजन आने के बाद काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाली है। एंड वहीं जो कुछ लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई Tata Punch में सीएनजी आने वाली है, सो भाई Tata Punch में भी सीएनजी नहीं आने वाली है। एंड हमें Tata Punch एक नए कलर ग्रीन कलर में देखने को मिल जाएगा। सो, कल Tata Motors अपने पंच का ये नया एडिशन लॉन्च करने वाला है। कल सब कुछ कंफर्म हो जाएगा कि Tata Punch में क्या नया फीचर्स Tata Motors लेकर आने वाली है। एंड कई लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई Tata Punch में डीजल इंजन भी आ सकती है, सो Tata Punch में डीजल इंजन नहीं आने वाला है। फिलहाल तक तो यही लग रहा है कि Tata Punch में डीजल इंजन नहीं आएगा। मोस्ट प्रोबेबली Tata Punch में हमें एक ग्रीन कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा एंड टर्बो इंजन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बस इतना ही Tata Punch में अभी फ़िलहाल के लिए अपडेट आने वाला है। एंड आने वाले टाइम में शायद हमें Tata Punch में सीएनजी देखने को मिल जाएगा, बट जब कुछ कंफर्म नहीं है तो इसके बारे में बात ही क्या करना। कैसा लगा आपको वीडियो comment करके बता देना एंड वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।